हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में भाई बात करेंगे Kia seltos के बारे में। तो Kia seltos का HTK plus variant petrol में आप लोगों के सामने है और इस गाड़ी में क्या कुछ फीचर मिलेंगे, क्या कुछ चेंज हुआ है, वो सब आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना। सबसे पहले बात करें गाड़ी के प्राइसिंग की, तो इस गाड़ी की जो एक शोरूम प्राइस है वो है ग्यारह लाख उन्यासी हज़ार और जो ऑन रोड ये गाड़ी आपको पड़ती है वो है तेरह लाख सत्तर हज़ार रुपये की। तो काफ़ी महंगी गाड़ी है और उसी हिसाब से जो गाड़ी में फीचर्स हैं वो दिए गए हैं। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रंट लुक्स के बारे में। तो फ्रंट में आपको जो किया का नया लोगो है वो दिख रहा है। ब्लैक कलर के साथ में टाइगर नोज ग्रिल दी गई है। ऊपर और नीचे कर्लिंग पैटर्न के साथ में सिल्वर फिनिश में जो ग्रिल गार्निश है वो आपको दी गई है। बात करें लाइट्स की, तो टर्न इंडिकेटर फ्रंट में प्लेस किया गया है। उसी के पास में हार्ट बीट शेप में एलईडी डीआरएल्स दिए गए हैं। नीचे हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प दिया गया है और फोग लैंप जो कि हेलोजन प्रोजेक्टर में है वो भी आपको मिल जाता है। फ्रंट में सिल्वर स्किड प्लेट भी दी गई है वेरिएंट में। तो कुल मिला के जो फ्रंट लुक है वो बहुत ज़बरदस्त इस गाड़ी का लगता है और इसीलिए इस गाड़ी को काफ़ी पसंद किया जाता है। तो ये है इस गाड़ी की साइड लुक। आप देख सकते हैं कि जो हाइपर मेटेलिक एलोय व्हील्स दिए गए हैं इस वेरिएंट में वो भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। 16 इंच के हाइपर मेटेलिक एलोय व्हील्स के साथ में आपको टायर्स मिलते हैं और किया का नया लोगो व्हील कैप के ऊपर आप देख सकते हैं। फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक दिए गए हैं। ब्लैक कलर की बॉडी किट का यूज किया गया है जो कि ऑल अराउंड द कार आपको देखने को मिलेगी। डोर सील क्लैडिंग भी गाड़ी में दी गई है। 190 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। एबीएस और ईबीडी के साथ में जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी अच्छी आपको मिलने वाली है गाड़ी में। बॉडी कलर में जो ओ आर वी एम से वो दिए गए हैं। एलईडी टर्न इंडिकेटर्स ORVM के ऊपर ही प्लेस किए गए हैं। A pillar piano black finish में और B pillar matte black finish में दिया गया है। सिल्वर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में फ्लोटिंग रूफ रेल्स आपको मिल जाती हैं और जो बॉडी कलर में डोर हैंडल हैं वो काफ़ी अच्छी गाड़ी में लगते हैं। और यहाँ डोर हैंडल के ऊपर आपको मिलता है रिक्वेस्टिंग सेंसर, यहाँ से ही आप गाड़ी को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। अब बात करें टेल लैंप की, तो हेलोजन टेल लैंप इस वेरिएंट में दिया गया है और जो टेल लैंप की लुक है वो बहुत ही बढ़िया इस गाड़ी में लगती है। पीछे मेटल फिनिश के साथ में जो नंबर प्लेट एप्लिक है वो दी गई है। टेल लैंप के नीचे रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं। पीछे बम्पर पे डुअल मफलर डिजाइन का जो सिल्वर इंसर्ट है वो दिया गया, जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है। पीछे सिल्वर कलर की स्किड प्लेट दी गई है। चार पार्किंग सेंसर्स पीछे मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको मिलता है रिवर्स कैमरा। किया का जो नया लोगो है वो भी काफ़ी अच्छी लुक इस गाड़ी में देता है। रियर वाइपर, रियर डिफोगर्स पीछे दिए गए हैं। हाई माउंट स्टॉप लैंप और शार्क फिन एंटीना भी गाड़ी में आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल जो बैक लुक है बहुत ज़बरदस्त इस गाड़ी की मिलती है। फ्रंट बैक कहीं से भी आप देखेंगे तो लुक के मामले में गाड़ी में कोई भी कमी आप नहीं बता सकते हैं।
अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ। तो लॉक, अनलॉक, इंजन स्टार्ट और बूट अनलॉक बटन के साथ में आपको जो रिमोट कंट्रोल चाबी है वो मिल जाती है। और रिक्वेस्टिंग सेंसर से आप जब गाड़ी को लॉक अनलॉक करते हैं तो ओ आर वी एम्स जो हैं वो ऑटो फोल्ड अनफोल्ड हो जाते हैं। अब चलते हैं इंटीरियर में। तो सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, उन्हीं के आगे ट्विटर प्लेस किया गया है और चारों ही पावर विंडोज़ गाड़ी में दी गई है। पावर एडजस्टेबल और ऑटो फोल्डेबल ओ आर वी एम्स मिल जाते हैं। Driver window one touch up और वन टच डाउन फंक्शन के साथ में आपको मिलती है और ओ आर वी एम्स को भी आप अंदर जो बटन दिया है उससे फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं। काफ़ी स्टाइलिश कवर के साथ में स्पीकर, बोतल होल्डर दरवाजे पे दिया गया है। अब बात करें ड्राइवर सीट की, तो बैक रेस्ट को एडजस्ट कर सकते हैं और जो सीट हाइट का ऑप्शन है वो भी आपको गाड़ी में मिल जाता है। सीट को आगे पीछे भी आप कर सकते हैं। फैब्रिक में ही सीट्स मिलती हैं। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में फ्रंट सीट्स गाड़ी में दी गई है। और ये है गाड़ी का डैशबोर्ड, मैट ब्लैक और पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में जो डैशबोर्ड की लुक है वो बहुत ही ज़बरदस्त लुक देती है। बात करें ड्राइवर के राइट साइड में, तो यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप के लिए पुश बटन दिया गया है, लाइट्स के कंट्रोल दिए गए हैं और ऊपर सिल्वर फिनिश के सराउंडिंग के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं। एमआईडी मीटर के ऊपर का जो पार्ट है उस पर भी पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ काफ़ी अच्छा लुक देता है। और ये है इस गाड़ी का MID meter, semi digital MID meter दिया गया है। स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, टेम्परेचर और फ्यूल आपको एनालॉग दिखता है और जो बाकी की इन्फॉर्मेशन है वो सेंटर में जो डिस्प्ले है उसमें आप देख सकते हैं। स्टीयरिंग पे इसके लिए कंट्रोल दिया गया है। इस वेरिएंट में multi trip, low fuel warning, average fuel, average speed, distance to empty, tailgate ajar, gear shift indicator, tachometer, digital clock और डिजिटल ओडोमीटर जैसे जो फीचर्स हैं वो आपको मिल जाते हैं। बात करें स्टीयरिंग की, तो स्टीयरिंग पे साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स दिए गए हैं और साथ ही साथ राइट साइड में जो क्रूज कंट्रोल्स हैं वो भी आपको मिल जाते हैं। डुअल एयरबैग के साथ में ये गाड़ी आती है और सिल्वर फिनिश के साथ में काफ़ी अच्छी जो स्टीयरिंग की लुक है वो आपकी आंखों के सामने रहती है। नया लोगो स्टीयरिंग पे भी दे दिया गया है। स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट का जो ऑप्शन है वो इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलता है। अब चलते हैं सेंटर कंसोल की तरफ। तो सेंटर कंसोल पे 8 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिल जाता है और जो टच रेस्पॉन्स है वो भी काफ़ी बढ़िया आपको मिलता है। 4 स्पीकर और 2 ट्विटर के साथ में ये सिस्टम दिया गया है जो कि Android Auto, Apple CarPlay, USB और ब्लूटूथ वगैरह से कनेक्ट हो सकता है। साउंड मूड बोर्ड लैंप और जो वायरलेस प्रोजेक्शन है एंड्रॉयड फ़ोन के साथ में, वो नया फीचर इस गाड़ी के एंड्रॉयड सिस्टम में ऐड ऑन कर दिया गया है और काफ़ी बढ़िया जो लुक है सेंटर कंसोल की वो दिखती है आपको। सिल्वर फिनिश के सराउंडिंग के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं और सेंटर में जो आपको हैजार्ड स्विच है वो मिल जाता है और उसके नीचे मिलते हैं मैनुअल एसी और हीटर के कंट्रोल्स। यहाँ से आप अपना जो एसी का फ्लो वगैरह है वो सेट कर सकते हैं। उसके नीचे फ़ोन रखने की जगह और उसके नीचे आपको मिलता है 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट, यूएसबी पॉइंट और फास्ट चार्जिंग का पॉइंट और छोटा मोटा सामान आप आगे रख सकते हैं, उसके स्पेस दिया गया है। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में ये गाड़ी आती है और जो सिल्वर फिनिश का रिंग है वो गियर लीवर के पास में दिया गया है। उसके पीछे दो कप होल्डर्स दिए गए हैं और पीछे स्टोरेज के साथ में जो आर्म रेस्ट है वो भी आपको मिल जाता है, जो कि ड्राइविंग में काफ़ी हेल्पफुल होता है। अब चलते हैं डैशबोर्ड पे। तो ये है इस गाड़ी का ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट। बड़ा सा ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट आपको मिल जाता है, आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रख सकते हैं। Manually adjustable day night IRVM आपको मिल जाता है और यहाँ पे आपको मिलता है sunglass holder, push on off के साथ में जो लाइट्स हैं कैबिन लाइट्स वो दी गई हैं। वैनिटी मिरर आपको को ड्राइवर वाले सनवाइजर पे मिलता है, ड्राइवर वाले सनवाइजर पे वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। ग्रैब हैंडल्स फिक्स वाले दिए गए हैं, फोल्डेबल नहीं दिए गए हैं और पीछे भी कैबिन में जो लाइट है वो आपको मिल जाती है। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया जो फ्रंट इंटीरियर है गाड़ी का वो आपको मिल जाता है। अब एक बार चलते हैं रियर में कि रियर में क्या कुछ मिलता है। तो रियर दरवाजे पे भी सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स, रियर पैसेंजर्स के लिए जो सनसेड कर्टेन्स हैं वो दिए गए हैं, पावर विंडो के कंट्रोल, स्पीकर और बोतल होल्डर दरवाजे पे दिए गए हैं। और ये है इस गाड़ी की रियर सीटिंग, बहुत ही अच्छी जो लुक है वो आपको मिल जाती है रियर सीटिंग की। पीछे सीट पे आपको जो फिक्स हेडरेस्ट हैं वो दिए गए हैं और रियर पार्सल ट्रे भी दी गई है। सेंटर में आर्मरेस्ट या कप होल्डर इस वेरिएंट में नहीं दिए गए हैं। तो एक बार बैठ के देख लेते हैं कि स्पेस कितना क्या मिलता है। तो स्पेस भाई इस गाड़ी में भरमार है, स्पेस का कोई इश्यू नहीं होगा, फुल लेग रूम आपको मिलेगा। थाई सपोर्ट मुझे थोड़ी सी इस गाड़ी में कम लगी, लेकिन बैठने के लिहाज से सीट काफ़ी अच्छी है। और ये है इस गाड़ी के rear AC vents, fast charging point पीछे दिया गया है और मोबाइल होल्डर भी एसी वेंट के नीचे ही दिया गया है। पीछे की सीट पे बैठने के बाद जो डैशबोर्ड की लुक है वो इस तरह की आपको दिखाई देती है, काफ़ी अच्छी लुक है। Matte black piano black finish का जो कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी बढ़िया लुक आपको दे देता है। फिलहाल में जो वाइट पेपर है वो लगा हुआ डैशबोर्ड पे। तो भाई ये था इस गाड़ी का इंटीरियर। अब एक बार चेकआउट कर लेते हैं बूट। पीछे दरवाजे पे रिक्वेस्टिंग सेंसर दिया गया है, रियर पार्सल ट्रे आप देख सकते हैं, 433 लीटर का जो बूट स्पेस है वो मिल जाता है। पीछे हैंगिंग हुक दिया गया है और जो बूट लैंप है वो भी दिया गया है। 433 लीटर का जो बूट स्पेस है भाई वो काफ़ी बड़ा साबित होता है। और यहाँ बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 16 इंच का ब्लैक कलर का स्टील रिम और बाकी जो रिम्स हैं, एलोय व्हील्स हैं, उनसे अलग आपको मिलता है। तो अंदर की जो लुक है वो भी काफ़ी बढ़िया है और पीछे दरवाजे पे इंडिकेटर नहीं दिया गया है। तो overall back look, front look काफ़ी बढ़िया है गाड़ी की। अब चलते हैं इंजन की तरफ कि क्या कुछ मिलता है इंजन में। तो इस गाड़ी में चौदह सौ सत्तानवे सी सी, एक सौ तेरह बी एच पी, एक सौ चौवालीस एन एम टॉर्क और 17 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज देने के लिए 4 सिलेंडर 1.5 litre smart stream MPFI petrol engine use किया गया है, जो कि बढ़िया पावर इस गाड़ी को दे देता है और शायद आपको जो लैग है वो कहीं भी महसूस नहीं होता है। क्वालिटी की बात करें तो Kia seltos की जो global NCAP crash test rating है वो है थ्री स्टार और जो बोनट है वो काफ़ी भारी फील होता है। और जो एक और नया फीचर गाड़ी में एड ऑन हुआ है वो है रिमोट से गाड़ी को स्टार्ट स्टॉप करने का, तो वो भी इस गाड़ी में एड ऑन हो चुका है। तो भाई HTK plus petrol variant में मेनली दो ही फीचर्स ऐड ऑन किए गए हैं, एक तो जो वायरलेस प्रोजेक्शन है एंड्रॉयड के साथ में और दूसरा रिमोट से इंजन को स्टार्ट स्टॉप करना, तो वो दोनों ही ऐड ऑन हो चुके हैं और जो नया लोगो है वो भी गाड़ी पे आ चुका है। तो भाई यही था आज का रिव्यू। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।